होकी के सेमी फाइनल में दुपहर साड़े तीन बज़े से आज भारतिये महिला टीम का मुकादला अर्जिंटीना की टीम से है भारतिये महिला होकी टीम अपने उलामते गोल्ड मेडल से सिर्फ दो कदम के फासले पर भारतिय महला टीम ने यहां तक पहुंचने के लिए तीन बार की चाम्पियों अस्ट्रेलिया की टीम को एक शून से करारी हार देकर बहार का रास्ता दिखा दिया इसलिए बेटियों से उमीदे हाई हैं और इस वक्त देश भर से आवाज यही कि ये दिल मांगे गोल्ड अरजिंटीना मजबूट टीम है मुकाबला मुश्किल रहने वाला है लेकिन जब इरादे मजबूट हो तो हर मुश्किल आसान हो जाती है और कुछ इसी होसले के साथ आज भारत की ये बेटियां मैदान पर उतरेंगी अगर अरजिंटीना की टीम को आज इस भारतिय टीम ने हरा दिया तो फिर सिल्वर मिटल तो पक्का मानिए और इस बीच देश के खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने ओलम्पिक में आज के मैचस को लेकर काफी उत्सा दिखाया है उनका क्याना है कि भारत के लिए आज का दिन एतिहासिक साबत हो सकता है आज आज का दिन बहुत महत्तपून है तुड़े इंपोर्टेंट डे फॉर इंडियन अथ्लीट्स आपने सुबह भी देखा जिस तरह से हमारे अथ्लीट्स ने रस्लर्स ने अपनी सेमी फाइनल में जगा भी बनाई और वहीं पर हमारी महिला होकी टीम का भी महत्तपून मैच सेमी फाइनल का है मुझे पूर्ण विश्वास है वो भी अपना शांदार पर दर्शन करेंगे और आज का दिन भारत का अलम्पिक्स में अतिहासिक दिन हो सकता है तो जीतेगा इंडिया ये तिरंगा कावरेज जेबी पी नियूस पर लगातार जारी है और इसमें हमारे साथ खास मेमान लगातार बने हुएं बिना वक्त गवाय सीधिया आपको लेकर चलते हैं होकी टीम के पूर्फ कप्तान दिलिप तर्की हमारे साथ लगातार इस खास जरूत नहीं है उनको मालूम है आज का मैच काथी इंपॉर्टन है सेमी फाइनल मैच है और जिस तरही किसे टीम में कॉंफेड़न से मेरे खाल से वही कॉंफेड़न के साथ खेलें के अच्छी होकी खेल सकते हैं मुझे लग रहा है और सबसे इंपॉर्टन चीज है जैसे कि एक फन जए लास्ट में समय समय पर जो गूफ कर रह थे आगे जा कर ताख कर ठागे जा कि आगे जा कर एड़ है कि उसको इसे था रखना है और बीच में मेरा जो गया चोड़ना नहीं है फ्यां घुटन कर नहीं है तीम की लग दागा है आर यॉर्टन के छिए गार घर के बात कर रहें यहां पर दिलिप तरकी आप विश्वास की बात कर रहें यह पर दिलिप तरकी हमय नहीं भूलना चाहिए कि ऑलमपिक में इस बार जो यह महिला होकी टीम है इसके शुरुआत होई और इसके बाद जो खबरे आएं की साथ कोच ने एक ऐसी फिल्म दिकाई जि इसका नाम खुद खिलाडियां जो हैं वो खुद नहीं जानती हैं कोच ने प्रॉमिस किया है कि इस मूवी के बारे में और इसमें क्या-क्या हमने दिखाया कौन से सीन्स दिखाएं उन सब का खुलासा वो इस टॉर्णमेंट के बात करेंगे तब तक मोटिवेट करने के तो ये सारी कि सारी लड़कियां साई होस्टल बैंगलूरू में ही थी वो कहीं नहीं गई और लगाता ट्रेनिंग कर रही थी जो फेसिलिटी बाकी लोगों के पास नहीं थी और इसलिए मेरे खाल से दिलिब भाई इससे सहमत भी होंगे कि जो तालमेल हमें यहां पर इस ट तीन मैचेज अर्जंटीना के सीनियर टीम के खिलाफ खेले एक में उन्होंने ड्रॉ किया दो बाकी मैचेज में एक शूनिय से हारे लेकिन तब से लेकर अब तक का सफर काफी जादा बहतर हुआ इस विमेंस टीम के साथ क्योंकि यह लगाता ट्रेनिंग कर रहे थे अपने फिटनेस पर फोकस कर रहे थे जी इस पर फोकस कर रहे थे रोमाना वह जो आपने टीम इंडिया वाली बात बताई ना कि कैसे एक साथ यह खेल रहे थे और किस तरीके का इन का कॉडिनेशन मुझे लगता है शुभी को फिल्म याद आ रही होगी चंग दे इंडिया मुझे तो जाहिर सी बात है पूरी मेहनत से खेलेंगी चुभी मेरी जो शुभकामनाई है वो खास करके सविता-पुनिया के लिए है क्योंकि मैं जाहिर सी बात है पूरी महनत से खेलेंगी जानती हूं कि आज उनका जो जोर लगेगा जो उनका ग्रेट वॉल जो नाम दिया गया है आज उसकी पूरी की पूरी जो है वो टेस्क पे उतरने वाली है और मैं चाहूंगी कि मेरी सारी दुआया जूनके साथ हो कि वो खड़ी रहें डटके अपने गोल के सामने और जो ह जाता है डिफेंस को अपने पैक रखना होगा और ऐसे में जिसका जिक्र शुभी आपर कर रही है कि दुवाल मतलब अभी तक तो हम क्रिकेट क्रिकेट में राहूल द्रवेड उन्हीं को वाल के तौर पर जानते थे और सविता पुनिया दवाल उन्हीं को आज बड़ी प्रश का पर जोड़ी दुवाल उन्हीं को बात कर रहे हैं किया जा रहा है और सथी साथ हमारे रानी रानी नवद बंदना सब को मिल कर अटकिंग को भी हमें बूल करना होगा लेकिन सबसे इंपोर्टन जो आप कर रहे हैं सभी ता पुनिया का रोल काफी इंपर्टन रहे में भी सभी तपना बेटर करेगी बिल्कुल और कप्तान का आपने जिक्र कर दिया तो कैप्टेन राणी रामपाल के घर से तो एबीपी न्यूस अबादाता हर्पिंदर इस पक्त मौचूध ही है हर्पिंदर परिवार के मंद से इस पक्त दुआएं किस तरीके से निकल रही हैं बोर्ट टीवी के सामने अभी से बैठ चुके हैं और बड़ी बात यह है उन्होंने अभी तक खाना तक नहीं खाया है उनका यही कहना है कि जब तक मैच नहीं होता हम खाना नहीं भी निकाएंगे जब जीतेगी टीम इडिया उसके बाद रही खाना खायेंगे और उस सुबह के यही दुआएं दे रहे हैं कि टीम को बेटियों को सभी को कि एक जूट होके यह मैज जीतना है और जीत के आना जुरूरी है बेटियों का भी कहना यही है कि हम कुछ न कुछ नया इतिहास रचेंगी बाकी हम भी परमातमी तरफ से दुआएं कर रहे हैं यही दुआएं हैं कि बारती टीम जीत कर वापस आए और देश की बेटियों जो हैं वो नाम रोशन करें पूरी दुनिया में क्योंकि होकी को जिस तरह से पहले तवज़ नहीं दी जाती थी अब होकी को बहुत ज़्याद पी हमारे साथ उनके एक कजन ब्रदर भी हैं उनके साथ भी बात करते हैं कि उनका क्या कहना है आपके पास तो फिलाल परेवार यहीं उमीद कर रहा है कि नया इतिहास रचें यह बेटियां टोक्यो ऑलम्पिक में मैदान पर उतरेंगी और इतिहास रचने से कुछ ही दूर हैं मैं बात कर रहा हूं बारतिये महिला होकी टीम की जो आज पहली बार ऑलम्पिक्स में समी फाइनल में उतरेंगी और समी फाइनल खेलेंगी जिसके लिए पूरे देश बर से दुआउं क दोर चल रहा है दूआउं का सिलसिला चल रहा है और हम इसमें जम्मू में हैं जहाँ पर भारतिये महिला होकी टीम की जीत के लिए बाकाइदा हवन कि आ जा रहा है मंतरो चारन के बीच यहाँ पर दुआ की जा रही है कि जो महिला टीम आज टोक्यो में खेलने उतरेंगी वो नकेवल यह सेमी फाइनल जीते है बलकि फाइनल जीत कर धेश को गोल्ड दिलाए बाला साब शिवसेना के यह कारे करता हैं महिला कारे करता हैं जिन्होंने यहाँ पर इस हवन का आयो जिन किया है अब दूआ मांगी जा रही है बगवान से की बारतिये महिला हौकी टीम जो है वो गोल लेकर आए और नकेवल इस सेमी फाइनल को जीते है बलकि सेमी फाइनल के बाद फाइनल भी जीते है मनीश हमारे साथ मनीश आज महिला हौकी टीम पहली बार सेमी फाइनल खेल रही है क्या कुछ मांग रहे हैं आपको जी अब भारत की बेटियों ने आज इतिहास रचा है भारतिय हौकी टीम आज अपनी कडी मेहनत के साथ सेमी फाइनल के अंदर पहुंची है उसी के लिए आज हमने उनके लिए वैशनोदेवी से प्रात्ना कर रहे हैं हवन यक के माध्यन से के तो अलम्पिक्स पे बेटियों ने जो दम दिखाया उसी के बाद अब ये देश बेटियों से मांग रहा है गोल फिलाल बहुत-बहुत धनेवाद सबी खास मैवानों का हमारे साथ इस पेशकश में जुड़ने के लिए बेटियों पर विश्वास जताने के लिए और उन्हें शुपकामना है देने के लिए